Hello Friends, आज मैं अपने किचन में लेके आई हूँ बहुत ही मज़ेदार से पराठे की रेसिपी। तो आज हम अपने किचन में बनाने वाले हैं अचारी प्याज का पराठा, जो बहुत ही टेस्टी बनके तैयार होने वाला है। और साथ में बनाएंगे स्पेशल से रायते की रेसिपी। इस पराठे के साथ रायता जो है बहुत ही टेस्टी लगता है और इसे बनाना भी बहुत ही आसान है। प्याज का पराठा भी बहुत ही सिंपल तरीके से हम बनाएंगे। तो चलिए इसे हम बनाना शुरू करते हैं। Welcome back to my channel. सबसे पहले हमें लेना है यहाँ पर बारीक कटे हुए प्याज। तो यहाँ पर मैंने पाँच से छः प्याज बारीक बारीक कट कर लिए हैं। आपसे और बारीक हो सके तो आप उसे भी कट कर लीजिए और भी बारीक। अब यहाँ पर हमने ले लिया है चार पांच हरी मिर्च और थोड़ी सी लहसुन की कलियाँ, जिसको बारीक से चॉप करके इसमें हमने डाल दिया है। अब इसमें हम डालेंगे यहाँ पर बहुत ही सीक्रेट सा मसाला। तो यहाँ पर मैंने ले लिया है आम के अचार का थोड़ा सा मसाला। तो यहाँ पर हमें तेल नहीं डालना है, बस जो मसाले होते हैं ना ड्राई ड्राई से, उसे हम निकालेंगे और इसमें हम डाल देंगे। यहाँ पर अचार का मसाला डालने के बाद अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा आधा चम्मच के करीब हम यहाँ पर डाल देंगे सौंफ। यहाँ पर आप सौंफ, जीरा या तो अजवाइन कुछ भी डाल सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर सौंफ डाल दिया है। अब यहाँ पर हम डालेंगे बारीक कटी हुई धनिया। उसके बाद हमने यहाँ पर डाल दिया है आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च। इस अब इन सब चीज़ों को हम अच्छी तरह से हम यहाँ पर मिक्स करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने इस सारी चीज़ों को मिक्स किया। यहाँ पर मतलब थाली में नहीं मिक्स हो रहा था तो मैंने इसे एक बाउल में ले लिया है। अब इसमें हम डाल के खूब अच्छी तरह से इसे हम मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर हमें अभी जो है ना नमक डालना नहीं है। नमक अगर डालेंगे तो प्याज में से क्या होगा कि पानी रिलीज़ होने लगेगा, इसलिए जब हम पराठा बनाएंगे ना तब इसमें हम नमक ऐड करेंगे। अब इन सारी चीज़ों को हम बहुत ही अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इसके सिवा मैंने इसमें और कुछ नहीं डाला है। तो यहाँ पर हमारा जो है ना प्याज का स्टफिंग तैयार हो गया। अब इसे हम साइड में रख देंगे। अब हम आटा लगाएंगे। तो यहाँ पर मैंने गेहूं का आटा लिया है और एक चम्मच लिया है अजवाइन, उसको हाथों पे क्रश करके इस तरह से हम डाल देंगे। उसके बाद हमने ले लिया है एक बड़ा चम्मच ऑयल। यहाँ पर आप घी, सरसों का तेल या रिफाइंड कुछ भी डाल सकते हैं। अब इन दोनों चीज़ों को हम आटा में मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद अब इसे हम ना एक सॉफ्ट सा डो बना के तैयार करेंगे। जिस तरह से हम रोटी के लिए डो लगाते हैं ना, सेम उसी तरह से हम इस डो को लगा के तैयार करने वाले हैं। गेहूं के आटे में जो नाश्ता हमारा जो ना बहुत ही टेस्टी बनने वाला है। तो यहाँ पर हम मैदे का यूज नहीं करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने आटा भी लगा लिया है कुछ इस तरह से। अजवाइन डालने से क्या होता है ना, पराठे का टेस्ट जो है बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, इसलिए मैंने यहाँ पर अजवाइन डाल रखा है। तो आटा हम लगाएंगे नॉर्मल जिस तरह से रोटी का आटा लगाते हैं ना वैसे है। तो यहाँ पर अब आटा भी लग गया है। अब इसे हम रख देंगे साइड में।
अब हमें क्या करना है, हमने जो प्याज की फीलिंग बना के रखी है ना, सारे प्याज में हम इकट्ठा जो है नमक नहीं डालेंगे, तो इसलिए हम तीन से चार पराठे के लिए यहाँ पर प्याज लेंगे और फिर इसमें हम नमक डालेंगे। नहीं तो क्या होगा कि ना सारे प्याज में हम इकट्ठा नमक डाल देंगे ना, तो वो क्या होगा, सारे में से पानी रिलीज़ हो जाएगा और पराठे हमारे नहीं बनेंगे। तो यहाँ पर मैं यहाँ पर देखिए स्वाद अनुसार नमक डाल ली हूँ और नमक नमक को डाल के यहाँ पर मैंने मिक्स भी कर लिया है। अब इसका हम पराठा बनाएंगे। अब इसे भी हम साइड में करेंगे और इस तरह से हम एक लोई लेंगे। अगर आप चाहें तो थोड़ा बड़ा भी ले सकते हैं। मैं नॉर्मल जिस तरह से रोटी बनाती हूँ ना, सेम उसी तरह से मैं यहाँ पर पराठे भी बनाती हूँ। तो अगर आप चाहें तो यहाँ पर थोड़ा बड़ा भी बना सकते हैं। अब इसमें हम प्याज की अच्छी तरह से स्टफिंग करेंगे और इसको जिस तरह से हम आलू बाकी पराठे बनाते हैं आलू गोभी के ना, उस तरह से हमें इसको हम बंद करते जाएंगे इस तरह से। और इसको हम ऊपर का जो हिस्सा है अगर आप चाहें तो निकाल भी सकते हैं या उसी में दबा दीजिए। अब यहाँ पर हम इसको सूखा आटा लगा के पहले तो हल्के हाथों से इस तरह से प्रेस करेंगे ताकि प्याज जो है ना पूरे आटा में अच्छी तरह से सेट हो जाए। तो यहाँ पर मैंने इसको दबा लिया है। वापस से इस पर हम लगाएंगे सूखा आटा और इसको हम बेल लेंगे। pyaj ke paraathe में क्या होता है ना, हम कितने भी अच्छे से प्याज में फीलिंग करेंगे, अगर ज़्यादा आटा लेंगे तो pyaj ke paraathe अच्छे नहीं लगेंगे। इसलिए आप क्या करिए ना, अगर इसमें प्याज दिखते हैं ना तो भी कोई बात नहीं है, बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आता है और खाने में भी बहुत अच्छा लगता है। तो सेम इसी तरह से हम क्या करेंगे ना, बाकी के भी पराठे बेलेंगे फिर उसको सेकेंगे। तो यहाँ पर क्या होता है, बाकी पराठे हम एक बार में पाँच से छः बना लेते हैं फिर सेकते हैं ना, तो लेकिन इसमें हम क्या करेंगे, एक एक पराठों में स्टफिंग करेंगे, बेलेंगे और इसको सेकेंगे। तो यहाँ पर मैंने दूसरा भी पराठा स्टफिंग कर लिया है और इसे भी हम यहाँ पर बेल के दिखा दे रहे हैं। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन की घंटी को भी प्रेस कर लीजिए ताकि हमारी जो भी वीडियो है इसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले। अगर रेसिपी ज़रा से भी पसंद आ रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए। तब यहाँ पर मैंने गैस पे एक तवा रख दिया है। अब इसमें हम जिस तरह से हम नॉर्मल पराठे सेकते हैं ना, सेम उसी तरह से हम पराठे को सेकेंगे। अगर आप चाहे तो यहाँ देसी घी से, रिफाइंड से, सरसों के तेल से, जिससे आपकी इच्छा हो आप उससे सेकिए। मैंने यहाँ पर इसको रिफाइंड से सेक रखा है। दोनों साइड से हम पलट के अच्छी तरह से इस पर हम ऑयल लगाएंगे और इसको क्रिस्पी होने तक खूब अच्छी तरह से इसको हम मीडियम फ्लेम पे सेकेंगे पलट पलट के दोनों साइड से, ताकि पराठा एकदम क्रिस्पी क्रिस्पी बनके तैयार हो। pyaj ke paraathe के साथ हमें कोई और चीज़ खाने की ज़रूरत नहीं पड़ती, ना तो इसके साथ हमें सब्जी चाहिए ना तो कोई स्पेशल से दूसरी रेसिपी चाहिए। इसे हम जो है ना बच्चों के लंच बॉक्स में, डिनर में या तो ब्रेकफास्ट में, चाहे जब आपकी इच्छा आप इसे बनाकर खाइए। बस ऐसे ही सिर्फ पराठे बनाकर ही खाइए, बहुत tasty लगता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पराठे एकदम क्रिस्पी क्रिस्पी बन के तैयार हो रहे हैं। सेम इसी तरह से हम क्या करेंगे ना, सारे प्याज के पराठे यहाँ पर बना के रेडी कर लेंगे। प्याज का बहुत ही, जब प्याज के पराठे बनाते हैं ना, इसमें बहुत ही अच्छी सी खुशबू आती है। तो यहाँ पर मैंने सारे पराठे सेक लिए। अब इसके लिए मैं बनाऊंगी स्पेशल सा रायता।
यहाँ पर मैंने एक बड़ी कटोरी के करीब ले लिया है एकदम फ्रेश दही। ये देखिए, दही हमारी ना तो खट्टी है ना तो मीठी है, मतलब नॉर्मल दही है। अब पहले इसको हम थोड़ी अच्छी तरह से कुछ इस तरह से हम पहले मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने दही को अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। मिक्स करने के बाद अब इसमें मैं डाल दूँगी दो चम्मच चीनी। चीनी अगर आप चाहे तो स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पर चीनी डाला है, जिससे क्या होता है ना, खट्टा और मीठा रहता है, तीखा रहता है, तो बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आता है। तो चीनी डालने के बाद इसको हम खूब अच्छी तरह से फेंट लेंगे। ये देखिए एकदम स्मूथ सा हो गया है। अब यहाँ पर मैंने आधा गिलास के करीब डाल दिया है पानी। अगर आपको गाढ़ी वाले रायते खाना पसंद है तो आप ऐसे ही रहने दीजिए। अब इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच काला नमक। तो मैंने यहाँ पर आधा चम्मच काला नमक डाल दिया। उसके बाद मैं डाल दूँगी यहाँ पर आधा चम्मच चाट मसाला। अब यहाँ पर हम डालेंगे भुना हुआ जीरा। तो मैंने भुना हुआ जीरा भी आधा चम्मच डाल दिया। भुना जीरे से बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आता है, इसलिए भुना जीरा आप स्किप मत करिएगा। अब इन तीनों चीज़ों को हम ना दही में खूब अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। अब इसमें हम डालेंगे बारीक कटे हुए खीरा। तो यहाँ पर मैं खीरा का रायता बना रही हूँ। उसके बाद मैंने यहाँ पर डाल दिया है थोड़ी सी कटी हुई हरी मिर्च। उसके बाद हम डाल देंगे यहाँ पर बारीक कटी हुई हरी धनिया। अब सारी चीज़ों को हम बहुत ही अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, ये हमने बहुत ही स्पेशल सा खीरे का रायता बनाकर तैयार कर लिया। अब इसको हम सर्व भी कर लेंगे। बहुत ही टेस्टी लगता है। आप इसको नॉर्मल ऐसे भी बनाकर खाइए, बहुत पसंद आने वाला सबको। अब ऊपर से हम थोड़ा सा चॉप किए हुए खीरा को डाल देंगे, थोड़ी सी धनिया डालेंगे। अब इसको कश्मीरी लाल मिर्च से थोड़ा सा गार्निश कर लेंगे। ये देखिए कितना अच्छा सा लग रहा है हमारा खी मतलब कि रायता भी बनके रेडी हो गया। तो अब इसे हम सर्व कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने प्लेट में रख दिए हैं pyaj ke paraathe, स्पेशल रायता और साथ में मैंने बनाया धनिया टमाटर की तीखी वाली चटनी। तो सुपर डुपर डिलीशियस हमारे जो है ना pyaj ke paraathe, अचारी pyaj ke paraathe बनके रेडी हो गए। बहुत ही सिंपल सा डिनर है या तो लंच है, जो इस टाइम आपको बनाने का मन हो ना आप बनाकर खा सकते हैं। तो अगर आपको हमारी ये अचारी pyaj ke paraathe ज़रा से भी पसंद आई हो ना तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन की घंटी को प्रेस करना मत भूलिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। रेसिपी आपको हमारी कैसी लगती है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप अपना एक्सपीरियंस हमारे साथ ज़रूर शेयर करिएगा। बहुत ही चटपटा सा हमारा प्याज का पराठा बनके यहाँ पर रेडी है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो में लास्ट तक बने रहने के लिए आप सभी को ढेर सारा थैंक यू.